बॉक्स हो इस पर साल 2019 में कई सारी फिल्में रिलीज हुई है और सभी फिल्मों ने कमाई के मावले में अच्छा काता रिकॉर्ड भी बनाया है लेकिन दोस्तों साल 2020 और भी ज़्यादा जबरदस्त होने वाला है क्योंकि साल 2020 में कई सारी बड़ी फिल्में रिलीज होने वा और ऐसे में सबसे पहली फिल्म की बात करेंगे तो सबसे पहली फिल्म का नाम है ताना जी दी अंसग वोरियर जैसे कि आपसे भी जानते हैं कि अजय देगोन और सैफली खान स्टार फिल्म ताना जी एक लंबे समय से चर्चाओं के विशे में बनी हुई है और इस फिल्म के प्रतिवी राज की भाई पिक को भी लेकर अक्षे कुमार काफ ज़्यदः चर्चाओं में चल रहे हैं चौती फिल्म होगी रितिक रोशन की क्रीश फोर जी हम वहर फिल्म की ग्रेंट सेकस्स के बार रितिक रोशन अपने फैंस को क्रीश फोर के जरी एक बड़ी फिल्म और माना जा रहे हैं कि इस फिल्म को और वी जदा ग्रैंड बनाये जाएगा पांची फिल्म होने वाली है सलमान खान की राधी राधी फिल्म की बात करें तो साल 2016 में रिलीज हुई फिल्म आउट लोस का हिंदी रिमेग होने वाला है जिस फिल्म में सलमान के अपोजिट दिशा पार्टनी नजर आएंगी साती इस फिल्म में रंदी फुटा और जैकी शुरूप का भी काफी एहम रोल होने वाला है 6 फिल्म होगी अक्षे कुमार की शुरूबंसी और शुरूफ बशुड़ियर वाला होने वाला है और साजी नदियार वाला भी चाहते हैं की किकटो को और वह जादा ग्रैंड बनायाए जाए हलाकि इस से पहले वी किकटो की स्क्रिट पर काम किया गया था नतीजन उनों ने दुबारा से इस फिल्म के स्क्रिप्ट पर काम करने को कहा था और माना जा रहा है कि अब फिल्म के स्क्रिप्ट सल्मान खान को पसंद आ गई है और जल्दी इस फिल्म पर काम शुरू हो सकता है आठे में बड़ी फिल्म होने वाली है केजिएफ चेप्टर टू जी है केजिएफ चेप्टर टू को भी लेकर काफी ज़्यादा चर्चाई की जा रही है और केजिएफ चेप्टर वन में यश्ट की बैटरिन परफूंस देखने के बाद काफी बेसब्री से इंतिजार किया जा है क्योंकि इस फिल्म के दूसरे पार्ट में अधीरा के लोक में संजे दत नवजर आने वाले हैं साथी इस फिल्म में रवीना टंडन का भी काफी एहम रोल होने वाला है नवी फिल्म की बात करेंगे तो ब्रमास का नाम आता जी है अमीर खान की ये फिल्म काफी माईनों में खास होगी फिलाले इस फिल्म में अमीर खान को लोग कितना ज़्यादा पसंद करते हैं ये देखना वाकि दिल्चस्प होगा क्योंकि उनकी पिछली रिलीज फिल्म ठक सुमंदुस्तान बुरी तरीके से ब्लॉक्स ओफिस कलेक्शन के मावले में फ्लॉप सावेत हुई थी ऐसे में कहा जा रहा है कि लाल सिंग चड़ा को 100% प्रफेक्ट बनाने में मिस्टर प्रफेंटनिस कोई भी कसर नहीं छोड़ना चाते हैं और लाल सिंग चड़ा साल 1994 में वाई हॉलिवुड फिल्म फोरेश्ट गम का हिंदी रिमेक होने वाली है जिस फिल्म में थोड़े बहुत बदलाव करके इस फिल्म को अमीर खान दश्कों के बीच पेश करने वाले हैं तो दोस्तों ये ती साल 2020 में आने वाली वो दस बड़ी फिल्म है जो दस बड़ी फिल्म है अभी से जादा चर्चाओ के विशे में बनी हुई है ऐसे में दोस्तों आपकी इस बारे में क्या रहा है और साल 2020 में आप इन 10 बड़ी फिल्म में से किस फिल्म का कितनी बेसवरी से निजार कर रहे हैं कमेंड शेक्षन के बाद हम से हमें जरूर अपनी राय दें